हेलो दोस्तों तो लेके आई हूँ मैं आज बहुत ही बेहतरीन आलू sahjan ki sabji सीक्रेट मसालों वाले। एक बार इस तरीके से बनाएँगे तो आपके घर में सभी प्लेट चाट चाट के खाएँगे, इतनी टेस्टी और लाजवाब। तो हम लोगों के यहाँ तो इसे सहजन कहा जाता है दोस्तों, आप लोगों के यहाँ क्या कहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो इस तरीके से हम सहजन को पहले काट के छिलका उतार लेंगे, बहुत ही आसानी से और झटपट बनने वाली और इतनी टेस्टी सब्ज़ी दोस्तों। और वो जो मैं सीक्रेट मसाले इसमें डालूँगी वो तो इसका स्वाद सौ गुना बढ़ा देगा। तो कहने के लिए नहीं कह रही दोस्तों, एक बार इस तरीके से बना के देखिएगा। तो देखिए आठ दस सहजन को जमा कर लेंगे और इसके बाद इसी छिलके में से एक बड़ा पार्ट लेंगे और इसे इस तरीके से टाइट गट्ठर लगा देंगे। तो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर गट्ठर कम चाहिए तो चार पाँच स्टिक में लगा दीजिए। तो मैं गट्ठर क्यों बांध रही हूँ दोस्तों, वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। तो देखिए इस तरीके से सभी गट्ठर को बांध के तैयार कर लेते हैं। इस तरीके से एक बार बना के देखिएगा दोस्तों, फिर हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि कैसी बनी है। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही बेहतरीन। तो सभी गट्ठर को हमने बना के धो के रख लिया है दोस्तों। तो देखिए एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाले हैं, इसमें सभी गट्ठर को फ्राई कर रहे हैं। तो इस तरीके से ये बिखरे हुए भी नहीं रहते हैं और बहुत ही लाजवाब लगता है दोस्तों, और इसे खाने में भी बहुत मज़ा आता है। तो इसे अलट पलट के हम अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। तो ये ढीले पड़ जाते हैं दोस्तों, इसलिए हमें टाइट बांधना है और इसी से बांधेंगे। ये बहुत ही अच्छे से निकल जाते हैं खाने के समय और बहुत ही टेस्टी लुक भी अच्छा आता है। तो इसी में हम एक बड़े साइज़ का आलू इस तरीके से बड़े-बड़े पीसेस में काट लिए हैं, इसे भी थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। और आसान तरीका शेयर कर रही हूँ दोस्तों कि बहुत ही लाजवाब बनेंगे। तो उसी बचे तेल में आधा चम्मच जीरा डालेंगे और एक बड़ा साइज का प्याज इस तरीके से बारीक चॉप करके सभी को अच्छा से भून लेंगे। और इसी प्याज में हम थोड़े-थोड़े मसाले ऐड कर देते हैं, जैसे कि थोड़ा सा हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा छोटा चम्मच और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर। और मैंने दोस्तों लहसुन, अदरक और एक चम्मच सरसों और एक छोटे साइज का टमाटर का पेस्ट बनाया है, क्योंकि मुझे अलग मसाले एक इसमें सीक्रेट डालना है तो इसलिए मैंने वो पेस्ट बनाया है। देखिए तो आप यहाँ पे टमाटर दो तीन भी ऐड कर सकते हैं। देखिए तो इन सभी को भी डाल के अच्छी तरह भून लेंगे। तो इस तरीके से बना के आप लोग देखेंगे तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे दोस्तों, बहुत ही लाजवाब बनती है। तो अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो देखिए तेल निकल चुके हैं तो यहीं पे डालेंगे ज़रूरत के हिसाब से पानी। तो ये है दोस्तों भुना हुआ जीरा, सॉरी चना, भुना हुआ चना। तो एक बड़ा चम्मच चना को हम इसी तरीके से कूट के थोड़ा सा दरदरा और इसमें डाल देंगे। इससे दोस्तों टेस्ट लुक दोनों बहुत ही निखर के आता है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहीं पे स्वाद अनुसार नमक और जैसे ही ग्रेवी में उबाल आएँगे तो हम मिला के पहले इसमें आलूओं को ऐड करेंगे। देखिए इस तरीके से सभी आलू ऐड कर देते हैं और एक बार मिला देंगे। अब सहजन के गट्ठर को डालेंगे तो बहुत ही टेस्टी बनती है दोस्तों। हम हम लोगों के यहाँ तो इसे बहुत पसंद से खाया जाता है। आप यहाँ पे स्टिक भी लगा सकते हो, जो आपको मर्जी, लेकिन इस तरीके से और गट्ठर आप छोटे बड़े कर सकते हो। इस तरीके से एक बार बना के ज़रूर देखिएगा, बहुत ही बेहतरीन सब्जी बनती है दोस्तों। तो प्लीज़ रेसिपी पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिएगा और एक बार इस तरीके से बना के ज़रूर देखिएगा। तो देखिए सभी को अच्छी तरह डुबा देंगे और इसे ढक के हम पाँच सात मिनट पकने देंगे। और ग्रेवी आप कम ज़्यादा कर सकते हो, इससे कम चाहिए तो कम रख सकते हो। और देखिए कितना प्यारा लुक आया है दोस्तों, और बिखरा बिखरा भी नहीं, गट्ठर के कारण यही होता है फ़ायदा कि बिखरा बिखरा नहीं रहता है, वो खाने में नहीं ठीक लगता है दोस्तों। तो देखिए इसकी ग्रेवी देखिए, थिकनेस देखिए, और भुने हुए चने के कारण जो इसकी टेक्सचर आती है और स्वाद, तो प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thanks for watching.